नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Parva Tyohar Totke। आपको तो पता ही है, भाग्य से ज़्यादा और समय से पहले कभी किसी को कुछ नहीं मिलता। लेकिन हर इंसान के किस्मत में जितना लिखा होता है उतना तो मिलता ही है, और समय आने पर भले ही मिले, पर हर कोई जानना चाहता है आखिर वो दिन कब आएगा। कभी-कभी इंसान के जीवन में अच्छा समय आता है तो कभी बुरा भी आ जाता है, लेकिन अच्छा वक्त ज़्यादा देर नहीं रहता, ये भी सही है, पर बुरा वक्त ज़्यादा टाइम तक टिकता है। आखिर क्यों? देखिए, जब अच्छा समय आता है ना, हम इतने खुश रहते हैं कि समय का पता नहीं चलता, और जब बुरा वक्त आता है तो एक-एक पल सैकड़ों हजारों जन्मों के बराबर भी लगता है। तो अपने-अपने जीवन में हर किसी के दुखों का हर किसी को सामना करना ही पड़ता है, लेकिन अच्छा वक्त आने के पहले भगवान कुछ संकेत देते हैं। जैसे कि सुबह-सुबह आप जैसे ही उठते हैं, आपको अंदर से खुशी महसूस होती है। अब आप जब अपने चेहरे को आईना में देखते हैं तो आपको लगता है जैसे आपका चेहरा, चेहरा अब पहले से अधिक अच्छा दिखने लगा है, एक चमक आ गई है। परिवार के सदस्यों के बीच प्रेम भाव आने लगता है और जो बुरा समय था वो जाने का ये सभी संकेत हैं। अब घर से किसी कार्य के लिए बाहर निकल रहे हैं, अब कोई पानी से भरा हुआ बर्तन लेके जा रहा है, शुभ संकेत होते हैं। इसका मतलब है कार्यों में सफलता मिलेगी। और कभी-कभी तो पशु पक्षी भी बताते हैं अच्छे संकेत के बारे में। जैसे बिल्ली के अगर आपके घर के आसपास या आपके घर में ही बच्चों को जन्म देती है तो ये भी अच्छा संकेत माना जाता है। घर से बाहर निकलते ही कोई बच्चा हंसते हुए दिखाई दे तो समझिए कि अब अच्छे दिन आने वाले हैं। अगर कोई भिखारी घर से बाहर निकलते ही सामने से आ जाए तो उसको कुछ न कुछ जरूर दीजिए, कर्जों से मुक्ति मिलती है। तो अच्छा समय आने के पहले ढेर सारे shubhShakun होते हैं। अगर कुछ अच्छी घर में बातें हो रही हैं और छिपकली अगर आवाज़ कर दे तो वो बात सच हो जाती है। इसीलिए कहा जाता है कि हमेशा अच्छी बातें करें। अब आप पूजा कर रहे हैं, पूजा के समय भगवान को पुष्प अर्पित किया, भगवान के पुष्प अर्पित, अर्पित किया हुआ आपके हाथों में आपके पास आके गिर जाए, ये भी सब शुभ शकुन है। फिलहाल विदा लेंगे, हर हर महादेव।